अस्सलाम वालेकुम। आज के इस वीडियो में हम लोग उर्दू कवायद के अगले सबक को पढ़ेंगे, यानी कि उर्दू ग्रामर के अगले टॉपिक को पढ़ेंगे जिसका नाम है इस्म। मतलब इसके पहले वाले वीडियो में हमने क्या पढ़ा था कि वाहिद क्या है, जमा क्या है, फिर वाहिद से किस तरह जमा बनाते हैं। लेकिन आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे कि ism kya hai, ठीक है, और ism ki kitne kisme हैं। हम लोग क्या पढ़ेंगे कि ism kya hai और ism ki kitne kisme हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो चलिए सबसे पहले जानते हैं कि इस्म किसे कहते हैं। इस्म किसी शख्स, जगह या किसी चीज़ के नाम को इस्म कहते हैं। किसी शख्स, जगह या चीज़ के नाम को इस्म कहते हैं। मतलब ये कि आपके चारों तरफ कोई भी व्यक्ति, कोई भी स्थान का नाम या फिर कोई भी चीज़ का नाम, उसको आप क्या बोलेंगे? इस्म बोलेंगे। या फिर इसको और आसान तरीके से मैं समझाऊं तो आपके चारों तरफ जो कुछ भी दिखाई देता है वो सारी चीज़ें इस्म हैं, ठीक है। जिस तरह आप इसको और अच्छे से समझ जाएंगे जब आप इसका हिंदी और इंग्लिश जानेंगे। जिस तरह आप इंग्लिश ग्रामर में नाउन पढ़ते हैं, इस्म को इंग्लिश में बोलेंगे नाउन और इस्म को हिंदी में बोलेंगे संज्ञा। मतलब आप इंग्लिश में पढ़ते हैं नाउन, हिंदी में बोलते हैं संज्ञा, पढ़ते हैं ना। उसमें आप क्या पढ़ते हैं कि किसी भी शख्स, किसी भी व्यक्ति, स्थान, जानवर के नाम को हम क्या बोलते हैं? नाउन या फिर संज्ञा बोलते हैं। बिल्कुल वही तो है इस्म, बस चेंज हो रहा है लैंग्वेज। ये है उर्दू में, ये है इंग्लिश में और ये है हिंदी में, बट तीनों का मतलब एक ही है। किसी भी व्यक्ति, स्थान, जानवर के नाम को या फिर आपके चारों तरफ जो कुछ भी दिखाई देता है उस उसको हम क्या बोलेंगे? इस्म कहेंगे, नाउन कहेंगे, संज्ञा कहेंगे। तीनों का मतलब एक ही है, बस लैंग्वेज चेंज है। यहाँ तक क्लियर है? अब देखते हैं हम इस्म की किस्में। नाउन में आप पढ़े होंगे पांच किस्में होती हैं, पांच टाइप्स होते हैं। संज्ञा में आप पढ़े होंगे कि पांच प्रकार होते हैं संज्ञा के। लेकिन इस्म उर्दू जो है, इस्म की दो किस्में होती हैं, पांच नहीं। इस्म की लिखिए, इस्म की दो किस्में होती हैं, दो किस्में हैं, इस्म की दो किस्में हैं। पहला है ism marfa और दूसरा है ism nakra। दो किस्में हैं, ism marfa और ism nakra। अब हम पढ़ेंगे कि ism marfa और ism nakra क्या है। तो ism marfa किसी भी खास व्यक्ति, आप पढ़े हैं ना इंग्लिश में प्रॉपर नाउन, इंग्लिश में पढ़े होंगे प्रॉपर नाउन, या फिर हिंदी में पढ़े होंगे व्यक्तिवाचक संज्ञा, व्यक्तिवाचक संज्ञा आप पढ़े होंगे हिंदी में। किसी भी खास व्यक्ति, स्थान, जानवर के नाम को हम क्या बोलते हैं? ism marfa बोलते हैं, या फिर प्रॉपर नाउन बोलते हैं, या फिर व्यक्तिवाचक संज्ञा बोलते हैं। मतलब मैं आपको एग्जाम्पल दूं, उदाहरण दूं तो ये है कि दिल्ली शहर, दिल्ली शहर जमुना जमुना नदी के किनारे आबाद है। एग्जाम्पल है दिल्ली शहर जमुना नदी के किनारे आबाद है। यहाँ पर दिल्ली दिल्ली शहर की बात की जा रही है, दिल्ली शहर की बात की जा रही है। अगर होता सिर्फ शहर नदी के किनारे आबाद है, कोई भी शहर, मतलब इसमें अगर दिल्ली शहर नहीं होता, अगर सिर्फ लिखा रहता कि शहर जमुना नदी के किनारे आबाद है, तो आपको पता चलता कि कौन सा शहर जमुना नदी के किनारे आबाद है। यहाँ पर खास चीज़ के बारे में बताया गया है, खास शहर के बारे में बताया गया कि दिल्ली शहर जमुना नदी के किनारे आबाद है। ठीक है, तो यहाँ पर दिल्ली शहर को बोलेंगे ism marfa या फिर प्रॉपर नाउन या फिर व्यक्तिवाचक संज्ञा। और यहाँ पर एक और इसी में एग्जाम्पल है जमुना नदी। अगर आप नदी की बात करेंगे तो सारी नदी आ जाएंगी, जमुना नदी, गंगा नदी, ये सारी नदी आ जाएंगी। लेकिन यहाँ पर बात किसकी की जा रही है? जमुना नदी की, मतलब खास जमुना नदी के बारे में ही बात की जा रही है। इसीलिए इस जमुना नदी को भी आप बोल सकते हैं ism marfa, प्रॉपर नाउन, व्यक्तिवाचक संज्ञा। तो अगर आपको उर्दू में ism marfa की जवाब लिखना है तो आप क्या लिखेंगे? तो चलिए मैं लिख देती हूँ ताकि आप आसानी से लिख पाएंगे। ism marfa, ism marfa का जवाब लिखेंगे किसी खास शख्स, जगह या किसी चीज़ के नाम को ism marfa कहते हैं। मैं इसका जवाब लिख दी हूँ, किसी ख़ास शख्स, जगह या किसी चीज़ के नाम को ism marfa कहते हैं। यहाँ तक आपको क्लियर है। अब हम दूसरा किस्म देखेंगे। क्या था दूसरा किस्म? ism nakra. दूसरा था ism nakra. चलिए इसको भी वही वाला एग्जाम्पल लेकर समझ लेते हैं। क्या था एग्जाम्पल कि दिल्ली शहर, दिल्ली शहर जमुना नदी के किनारे आबाद है। यहाँ पर दिल्ली शहर हो जा रहा था ism marfa, जमुना नदी हो जा रहा था ism marfa. अब हमको समझना है ism nakra kya hai. मतलब किसी भी व्यक्ति, किसी भी शख्स, जगह या चीज़ के आम नाम को, मतलब जिससे किसी उसकी जात का जात का पता चले। यहाँ पर अगर दिल्ली शहर, दिल्ली नहीं रहता, सिर्फ शहर रहता कि शहर नदी के किनारे आबाद है, नदी के किनारे आबाद है, तो इससे क्या पता चल रहा है? शहर में बहुत सारी शहरें, शहर में बहुत सारी शहरें, जैसे कि दिल्ली हो गया, पटना हो गया, ये सारी शहरें आ जा रही है। मतलब शहर में बहुत सारी शहर आ जा रही है, मतलब पूरी जात का पता चल रहा है। यहाँ पर नदी भी, नदी में भी सभी सारी नदियाँ आ जा रही हैं, तो इसको हम क्या बोलेंगे? ism nakra. मतलब ism nakra जिससे वह नाम जिससे पूरी जात का पता पता चले, जिस जो आम नाम को कहते हैं ism nakra. ठीक है, यहाँ तक मतलब शहर नदी के किनारे आबाद है, इससे क्या पता चल रहा है? बहुत सारी न, शहर में बहुत सारी शहर आ जा रही हैं और नदी में बहुत सारी नदियाँ। ये हमें पता नहीं है कि कौन सा शहर कौन नदी के किनारे आबाद है। तो यहाँ पर शहर और नदी ism nakra हो जाएगा। अब इसका जवाब लिखेंगे मिटाकर, लिखेंगे किसी शख्स, जगह। मैं यहाँ पर इसका जवाब लिख दी हूँ कि किसी शख्स, जगह या चीज़ के आम नाम को जिससे पूरी जात का पता चले उसे ism nakra कहते हैं। ठीक है, क्या मैं एग्जाम्पल ली थी कि शहर शहर नदी के किनारे आबाद है। एग्जाम्पल था कि शहर नदी के किनारे आबाद है। इससे पता क्या चल रहा है कि शहर मतलब कोई भी शहर और नदी मतलब कोई भी नदी, बहुत सारी नदियाँ। तो ये शहर जिसमें पूरी शहर, बहुत सारी शहर आ रहे हैं, और नदी जिसमें पूरी नदियाँ, बहुत सारी नदियाँ आ रही हैं, हमें पता नहीं है कि कौन सा नदी, बस ये आम नाम हो गया, पता नहीं हमें कि कौन सी नदी की बात की जा रही है, कौन सी शहर की बात की जा रही है। इसीलिए शहर हो गया ism nakra और नदी हो गया ism nakra, दोनों को आप ism nakra बोल सकते हैं। अगर आप इसको और अच्छा से समझना चाहते हैं ना, जब आप इसका इंग्लिश जानेंगे तब आपको इसको और अच्छे से समझ में आ जाएगा। ism nakra को इंग्लिश में बोलते हैं कॉमन नाउन।
और हिंदी में पता है क्या बोलते हैं? जातिवाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा। इंग्लिश में कॉमन नाउन और हिंदी में जातिवाचक संज्ञा। आप पढ़े होंगे कि किसी भी व्यक्ति, स्थान, जानवर के आम नाम को कॉमन नाउन या फिर जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। बिल्कुल उसी तरह इस्म नकरा होता है। तीनों का मतलब एक है, बस लैंग्वेज अलग अलग है। किसी भी व्यक्ति, शख्स, जगह या चीज़ के आम नाम को जिससे पूरी जात का पता चले उसे हम क्या कहते हैं? इस्म नकरा कहते हैं। उसे कहते हैं कॉमन नाउन, उसे कहते हैं जातिवाचक संज्ञा। तीनों का मतलब एक ही है, लैंग्वेज अलग अलग है। ये हो गया हिंदी में, ये हो गया इंग्लिश में, ये हो गया ये हो गया उर्दू में, ये हो गया इंग्लिश में और ये हो गया हिंदी में। ठीक है, यहाँ तक क्लियर है आपको? इस्म में इस्म समझ में आ गया, इस्म की कित, कितनी किस्में हैं और वो कौन कौन सी किस्में हैं और उसे आप समझ लिए उन दोनों किस्मों को। अब आज के इस वीडियो में बस इतना ही। आने वाले वीडियो में हम आपको बताएंगे कि इस्म मार्फा और इस्म नकरा की कितनी किस्में हैं। ठीक है, तो अग, आप आ, आगे वीडियो का इंतज़ार कीजिए। अगले वीडियो में मिलेंगे अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए खुदा हाफिज़।